Perfect two flavour launglata and gujiya. आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करें।
Hello friends, welcome back to my channel Dish and Diet. आज मैं आपके सामने बहुत ही टेस्टी gujiya की रेसिपी लेके आई हूँ, जो टेस्ट में बिल्कुल आपको लौंग लाते का स्वाद देगा। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे 200 ग्राम या फिर 2 कप मैदा, और उसमें इसके लिए मैंने पानी लिया है और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। अगर 2 कप मैदा या फिर 200 ग्राम मैदा है तो आप उसके जहाँ 50 ग्राम रिफाइंड ऑयल या फिर घी लेंगे और इसमें बहुत ही चुटकी भर हम इसमें नमक डालेंगे, जिससे कि टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे। ये जो मैंने स्टील की कटोरी ली है, इसी से मैंने 2 कप मैदा लिया है और इसी से 1 कटोरी मैंने इसमें पानी लिया है। अब मैं यहाँ पे इसमें रिफाइंड ऑयल डालकर इसको बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। इसको 5 मिनट तक हम बहुत अच्छे से पहले इसको मिक्स करेंगे, फिर इसको हम थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें हम डाल के और बहुत ही अच्छे से इसका डो एक रेडी करेंगे। आप इसमें हल्का सा नमक ज़रूर डालें, ये ना सोचें कि मीठा है तो इसमें नमक का क्या यूज़ है। नमक डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसको बहुत ही अच्छी तरीके से मसलें और बहुत ही अधिक इसको गीला नहीं करना है, बहुत ही अधिक टाइट नहीं बनाना है, बहुत ही सॉफ्ट डो इसका बनाकर हमें रेडी करना है, जिससे हमारी gujiya बहुत ही टेस्टी लगेगी। दिवाली पर हमें gujiya घर पे ज़रूर बनाना चाहिए, मार्केट से अवॉइड करना चाहिए मंगाने के लिए। आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरा डो बन के रेडी हो गया है और आपको मैं दिखाती हूँ कि किस तरीके से इसमें रेसे निकले हुए हैं। बिल्कुल वैसा ही हमें डो बना के रेडी करना है। ये बिल्कुल ही सॉफ्ट है, बिल्कुल ही सॉफ्ट, बिल्कुल भी हाथ में ये चिपकेगा नहीं आपके और बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है। आप देख रहे हैं एकदम सॉफ्ट डो बनाकर मैंने इसको रेडी किया है। अब इसको 10 मिनट के लिए या 5 मिनट के लिए हम इसको ढक कर के छोड़ देंगे। अब हम Filling के लिए आ, इसका रेडी करेंगे। मैंने यहाँ पे कढ़ाई को रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो गया है। इसमें हम 2 चम्मच इसमें रिफाइंड ऑयल या फिर घी डालेंगे। जब वो अच्छे से लाल हो जाए तो बहुत ही कम आंच में, बहुत ही मीडियम फ्लेम पे इसको हम बनाएंगे। और इसमें हम डालेंगे सूजी। सूजी यहाँ हमने आधा कप से भी कम यूज़ किया है, क्योंकि जो हमने gujiya हम बहुत कम क्वांटिटी में बना रहे हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप इसको ज़्यादा ले सकते हैं। सभी Ingredients को आप थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा आप ले सकते हैं।
अब इसको हम इसको बहुत ही अच्छे से इसको भूनेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसका कलर डार्क नहीं रखना है, बहुत लाइट ही कलर हमें इसका रखना है।
यहाँ पे हमारी सूजी जो है वो भुन चुकी है। अब हम इसी में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल या घी डालेंगे और हमारे पास जो भी ड्राई फ्रूट्स होगा उसको हम इसमें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और इसको कूट लेंगे, जिससे टेस्ट हमारे gujiya का बहुत ही टेस्टी आएगा। हम gujiya तो बना ही रहे हैं, साथ ही साथ हम उसका टेस्ट लौंगलाता की तरह दे रहे हैं। जैसे हम लोग के टाइम पे बहुत अच्छा टेस्टी लौंगलाता मिलता था, वो हमारे चाशनी वाले gujiya से ही उसका लौंगलाते का टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे हमने अपने काजू को रोस्ट करके निकाल लिया है और अब हम इसमें एक नारियल मैंने लिया है। यहाँ पे एक नारियल का जो गोला होता है उसका हमने हाफ लिया है और उसको बहुत ही अच्छे से हमने उसको रेत लिया है। और इसको ज़रूर से, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, नारियल को आप हल्का सा जब भून करके डालेंगे तो उसका टेस्ट जो है वो gujiya में बहुत ही टेस्टी आता है। मेरा नारियल बहुत ही अच्छे से हल्का सा रोस्ट हो गया है। हमें इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। और उसी में मैंने एक कप जो है वो, वो खोआ को भून लिया है। यहाँ एक कटोरी, जिस कटोरी से मैंने मैदा को लिया था उसी कटोरी से मैंने पीसी हुई चीनी ली है, 8 से 10 इलायची को लिया है और जो उनमें भुना हुआ सूजी था वो हमने लिया है, भुनी हुई काजू लिया है जिसको हमने अच्छे से कूट लिया है और भुना हुआ नारियल है। अब इन सभी चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे हमारा जो gujiya का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आएगा। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ा-थोड़ा सारे ही Ingredients की क्वांटिटी को आप बढ़ा दें। आप चाहें तो इसमें बहुत सारे भी और कोई भी ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर सकते हैं। मैंने बहुत ही कम ड्राई फ्रूट्स में अभी बनाया है। आप चाहें तो इससे ही, इतने ही कम ड्राई फ्रूट्स से ही आपका जो gujiya का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। मार्केट में आप जाते हैं, देखते हैं मार्केट में जो gujiya होता है या फिर आ, होता है लौंगलाता, उसमें बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स वगैरह नहीं डाला होता, बहुत कम ही Ingredients के साथ बहुत ही टेस्टी मार्केट का बनता है। बस हमें ट्रिक पता होना चाहिए किस ट्रिक के साथ हम बनाएं। दिवाली पे मिठाइयाँ बहुत दिन पहले से ही मार्केट्स में बनी होती हैं, जिससे कि वो ख़राब हो जाती हैं और वही हम दिवाली पर या फिर कोई भी और फेस्टिवल पे हम उस मिठाई को ले आते हैं और हम लोग खाते हैं। हमें थोड़े टाइम निकाल कर अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए थोड़ा सा स्वीट्स ज़रूर बनाना चाहिए।
ऐसा करने से लगता भी है कि हाँ फेस्टिवल है। अब हमने क्या किया है कि हमने एक कप पानी ले लिया है और एक बाउल से भी थोड़ा सा कम, छोटे वाले बाउल से थोड़ा भी से कम समझ लीजिए दो कप हमने चीनी ले लिया है। अब इसका हम चाशनी बनाएंगे और ये जो चाशनी है बहुत ही मतलब हमें तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, ये हल्का सा चिपचिपा सिर्फ होना चाहिए। हमें बहुत तार वाली चाशनी इसमें नहीं चाहिए हमें, क्योंकि हमारे जो हमने Ingredients डाला हुआ है वो भी काफ़ी मीठा है, उसमें भी हमने चीनी डाला है, इसलिए हम बहुत ही कम चीनी के साथ चाशनी बनाएंगे। और यहाँ पे हम छोटी-छोटी लोई बेल लेंगे और उसको gujiya के सांचे में डालकर अपने gujiya को रेडी करेंगे। आप देख रहे हैं कि इसमें मुझे इतना अच्छा डो बन के तैयार हुआ था मैदे का कि मुझे बहुत ज़्यादा इसमें आटा लगाना नहीं पड़ रहा है। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा हमें पतली नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा हमको मोटा नहीं चाहिए, यही इसका थिकनेस होना चाहिए। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और हमें जितना एक चम्मच या एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें इस हम मटेरियल को डालेंगे और इसको बहुत ही अच्छे से प्रेस करेंगे। आप चाहें तो किनारे किनारे पानी भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर अच्छे से आप मैदा को गूँथेंगे तो आपको कोई भी पानी लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होगी। आप देख रहे हैं परफेक्ट gujiya बनके तैयार है। अब इस एक चीज़ का बात और ध्यान देना है कि अगर हम लोग जब भी gujiya को छानते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि रिफाइंड ऑयल को या फिर घी को हम बहुत ज़्यादा उसको हीट कर देते हैं, लेकिन उससे क्या होता है कि हमारे gujiya में बबल्स आने लगते हैं। जब उसको हम फ्राई करते हैं तो उसमें बबल्स आने लगते हैं। ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। हम जब भी पैन को रखें उसमें रिफाइंड डालें और बहुत ही हल्का फ्लेम होना चाहिए, जाते ही तुरंत मतलब लगना नहीं चाहिए कि ये फ्राई होने लगा। वह इस ट्रिक के साथ हम बनाएंगे तो हमारे जो gujiya है उसमें बबल्स बिल्कुल भी नहीं आएंगे।
अब मैंने gujiya को डिप कर दिया है चाशनी में। आप देख रहे हैं इसका टेस्ट बिल्कुल भी आपको दो दो फ्लेवर मिलेंगे, एक तो gujiya का और एक लौंग लाते का। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.